हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके फेवरेट वीडियो गुरु में, जहां मैं आपके इंग्लिश गुरु आपके साथ जुड़े हैं आज फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट्स और नए टॉपिक के साथ। अब तक से हमने क्या-क्या पढ़ लिया? अब तक से हमने पढ़ लिया कि सेंटेंसेस क्या होते हैं, सब्जेक्ट और वर्ब अग्रीमेंट में सब्जेक्ट और वर्ब को कैसे खोजेंगे अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच में, और हमने सीखा कि नाउन्स के रूल्स क्या-क्या होते हैं और उनसे रिलेटेड एरर्स किस-किस पार्ट में आते हैं। आज जो नया टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं दैट इज प्रोनाउंस। जैसा कि आप देख रहे हैं आज आपका जो सेशन होगा वो पूरा प्रोनाउंस के बारे में होगा और ये सेशन बहुत इंटरेस्टिंग है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम लोग जनरली गलत बोलते हैं, इसी वजह से हम जब एरर करेक्शन करने जाते हैं तो भी हम गलत तरीके से ही लिख के आ जाते हैं। तो चलिए पहले समझते हैं व्हाट आर प्रोनाउंस। अगर सिर्फ प्रोनाउंस की बात की जाए तो ये हमारे सेंटेंस में ऐसे वर्ड्स हैं, ऐसे वर्ड्स जो हमारे नाउन्स को सब्सटीट्यूट करते हैं, मतलब ऐसे वर्ड्स जो नाउन्स के लिए आते हैं आपके सेंटेंसेस में। अब अगर हम ऐसे सेंटेंस बोलें कि Richa and Sushmita are good friends, Richa and Sushmita have arranged a party, क्या ये सेंटेंस सुनने में कुछ सही लग रहा है? नहीं। हमने देखा कई बार रिपीटेशन हो जा रहा है रिचा और सुष्मिता नाम का, तो हमने बोला Richa and Sushmita are good friends, Richa and she has या they have organised a party. जब आप इस सेंटेंस को दे या शी के साथ रिलेट कर रहे हो तो जाके सेंटेंस का जो मोनोटोनस पन है वो थोड़ा कम हो गया और हमको ये ज्यादा जनरल लग रहा है सुनने में भी। प्रोनाउंस का काम क्या होता है आपके सेंटेंस में? To avoid repetition of nouns. अब प्रोनाउंस तो मतलब हमारे पास अलग-अलग टाइप के भी हो सकते हैं, क्योंकि नाउन ही अलग-अलग टाइप्स हो जाते हैं तो प्रोनाउंस भी तो उनके अकॉर्डिंग चेंज हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि पहले हमारे पास कितने टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस होते हैं। प्रोनाउंस टोटल हमारे पास 9 टाइप्स के होते हैं, 11 सब डिविजन्स होते हैं, बट वो आपके पर्सनल प्रोनाउंस की ही कैटेगरी में चला आता है। जैसे हम अगर पॉसेसिव प्रोनाउंस की बात करें तो वो पर्सनल प्रोनाउन की कैटेगरी में पढ़ाया जाता है, लेकिन हम उसको आपको अलग से एक टॉपिक की तरह पढ़ाएंगे। फिलहाल समझते हैं कि हमारे पास 9 टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस क्या-क्या हैं। पहला, पर्सनल प्रोनाउन। ये ऐसे प्रोनाउंस होंगे जो पर्सन्स को रिलेट करेंगे। इनडेफिनेट प्रोनाउंस, वर्ड से ही क्लियर हो रहा है, ऐसा प्रोनाउन जो फाइनाइट नहीं है, इनडेफिनेट है, मतलब इन नंबर ऑफ पर्सन्स के बारे में बोला जा रहा है विदाउट सब्जेक्टिंग देम। उसी तरीके से डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, ऐसे प्रोनाउंस जो डेमॉन्स्ट्रेट कर दें या किसी चीज को पॉइंट आउट कर दें। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस, ऐसे प्रोनाउंस जो आपके सेंटेंस में डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज किए जा रहे हों, रेसिप्रोकल नंबर्स के बताने के लिए। रिफ्लेक्सिव और एम्पैथिक दोनों को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से यूज किया जाता है और इससे एरर बहुत कॉमन है। Relative and interrogative. So these are the different forms of pronouns that we are going to study in this chapter. But हम आपको इकट्ठे सारे नहीं पढ़ाएँगे या इकट्ठे इनसे रूल्स नहीं पढ़ाएँगे। हम लोग हर एक टॉपिक को उठाएँगे और उनसे रिलेटेड रूल्स को सेग्रीगेट करेंगे पार्ट्स में, ताकि अगला टॉपिक समझना और ज्यादा आसान हो जाए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट प्रोनाउन टाइप की तरफ, which is your personal pronouns. Now what is personal pronoun? देखो, इसको समझाने के लिए हम आपको ये स्लाइड तो जरूर एक बार रिमेंबर करवाएँगे और हम आपको ये 10 सेकंड में याद भी करवाएँगे, लेकिन उसके पहले आपको हम एक जनरल सा एक ऑर्डर समझाते हैं प्रोनाउंस का, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि प्रोनाउंस को कैसे पढ़ना है। तो चलिए पहले समझते हैं प्रोनाउंस के कुछ कॉन्सेप्ट्स को। इस टेबल को भी याद किया जाएगा, लेकिन एक सबसे सिंपल तरीके से। हम आपके पास कुछ चीजें डिस्कस करने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर हम प्रोनाउंस की बात करते हैं हमारे सेंटेंस में, तो प्रोनाउंस का मतलब होता है पर्सन के लिए यूज किए जाने वाला नाउन या फिर थिंग्स के लिए यूज किए जाने वाला नाउन, है ना। वो पर्सन के लिए भी हो सकता है और वो थिंग्स के लिए भी यूज किया जा सकता है। अब पहले तो पर्सनल प्रोनाउन है, तो पहले समझते हैं कि पर्सन कितने होते हैं हमारे पास। अब ध्यान दीजिएगा इसको सेंटेंस में याद रखिएगा, हमारे पास प्रोनाउंस में तीन पर्सन होते हैं। एक है आपका फर्स्ट पर्सन, दूसरा है आपका सेकंड पर्सन और तीसरा है आपके पास एक थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन हर वो इंसान है जो अपने आप से सब्जेक्ट बन के रिलेट कर सके, जैसे कि आई, मी, वी, अस, कोई भी ऐसा फॉर्म, ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों हो सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, पर्सनल प्रोनाउंस आपके जितने भी पर्सन हैं ये सिंगुलर और प्लूरल्स दोनों हो सकते हैं। यू यूनिवर्सल इंसान है, किसी को भी आप पॉइंट करके या उंगली दिखा के बोल दो कि उसने कहा था, तो ये उसने सीधे सीधे हम रिलेट कर देंगे कि ये उसने यू है, ठीक है। या आप किसी से बात कर रहे हैं तो वो जो सेकंड पर्सन हमेशा आपको लाइफ में मिलेगा वो हमेशा यू ही मिलेगा, तो इसमें कोई चेंज नहीं होता। थर्ड पर्सन में जितने आपके बच गए, he, she, them, those, there, जितना आपका बच जाएगा वो भी आपका पर्सनल प्रोनाउन हो जाएगा और इसका भी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म होता है। तो ये तो थे हमारे पास सेंटेंस में पर्सन्स। अब पर्सन्स कितने केसेस में डिवाइड हो सकते हैं? पर्सन आपके सेंटेंस में तीन चीजें बन सकते हैं। क्या क्या? इसको हम केसेस बोलते हैं, इसको हम प्रोनाउंस के केसेस बोलते हैं। अब इनको कैसे हम रिलेट करेंगे सेंटेंसेस में, पहले वो समझते हैं। देखो, एक पर्सन या फिर एक सब्जेक्ट आपके सेंटेंस में क्या-क्या बन सकता है? वो सब्जेक्ट बन सकता है, इसका मतलब हमारा जो प्रोनाउन है हमारे सेंटेंस में सब्जेक्टिव केस में हो सकता है, या फिर वो ऑब्जेक्ट बन सकता है, तो इसका मतलब हमारे सेंटेंस में वो कौन से केस में हो सकता है? ऑब्जेक्टिव केस में हो सकता है। या फिर हम उसके किसी पोजेशन की बात कर रहे हो तो वो हमारे सेंटेंस में कौन से केस में हो सकता है? पॉजेसिव केस में हो सकता है। तो ये तो रहे तीन केसेस ऑफ प्रोनाउंस जिसमें हम प्रोनाउंस को बाइफर्केट कर सकते हैं। क्लियर? अब समझते हैं प्रोनाउंस हमारे पास सेंटेंस में कितने हैं या फिर वो कितने फॉर्म्स में हमको अवेलेबल मिलते हैं। हमारे पास टोटल सेवन फॉर्म्स में प्रोनाउंस डिवाइडेड होते हैं। कौन कौन से? I, we, you, he, she, it and they. हमारे पास जो तीन, जो सेवन फॉर्म्स में प्रोनाउंस आपके डिवाइड हो रहे हैं वो है I, we, you, he, she, it, they. अब इन प्रोनाउंस का सब्जेक्टिव केस क्या बनेगा? जब हम सब्जेक्ट बनाते हैं तो हम वो एक्शन इंप्लीमेंट करते हैं जो हमसे हो रहा है या हमारे एक्शन से जो सब्जेक्ट इन्वॉल्व है वो कर रहा है, तो इसका मतलब वो कौन से केस में जाएगा सब्जेक्टिव। तो देखा जाए तो हमने जितने भी फॉर्म ऑफ प्रोनाउंस आपके सामने लिखे हैं ये सारे के सारे सब्जेक्ट ओरिएंटेड हैं। इसका मतलब यही सेम फॉर्म्स में हमें हमारे प्रोनाउंस मिलेंगे, I, we, you, he, she, it and they. तो ये तो बन गए हमारे सब्जेक्टिव केसेस। अब हमारे पास सेंटेंस में अगर हम पूछे हमारे पास ऑब्जेक्टिव केस क्या क्या बनेगा, तो अब आप बताइए आई क्या बन जाएगा आपके सेंटेंस में, वी। आई मी, वी क्या बन जाएगा, अस। यू में क्या कोई चेंज होगा? क्या यू अगर ऑब्जेक्ट बनेगा तो यू के अलावा कोई और फॉर्म बन जाएगा? नहीं, इसका मतलब यू का फॉर्म एज इट इज है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। Then we have he, he किसमें चेंज हो जाएगा आपका, हिम। शी किसमें चेंज हो जाएगा, हर। इट किसमें चेंज रहेगा, इट ही रहेगा, इट का भी कोई आपका ऑब्जेक्टिव केस नहीं होता। और तीसरा है दे, दे आपके सेंटेंस में बन जाएगा देम। अब ये तो थे हमारे सब्जेक्टिव से ऑब्जेक्टिव केसेस का चेंज, और हमने नोटिस किया कि हमारे दो ऐसे नाउन के फॉर्म्स हैं जिनमें कोई चेंज नहीं आता, और वो है आपका यू और आपके सेंटेंस में इट, मतलब they remain unchanged. Now what about the possessive case? Simplest concept, simplest. आप आई मी को छोड़कर जितने भी फॉर्म्स में एस ऐड कर दोगे वो आपका पॉजेसिव केस ले लेगा, मतलब ये मेरा या किसी और का पोजेशन बताने के लिए यूज किया जाता है। जैसे आई मी आपके सेंटेंस में बन जाएगा आवर, सॉरी आपके पास ये सेंटेंस में बन जाएगा माई या फिर माइन। अगर हम वी अस का बात करेंगे तो ये बन जाएगा आवर या फिर आवर्स। याद रखिएगा पॉजेसिव प्रोनाउंस अपने साथ अपोस्ट्रोफी को यूज नहीं करते। यू आपके सेंटेंस में बन जाएगा या तो योर या फिर योर्स। ही और हिम जो है वो आपके सेंटेंस में बन जाएगा हिज, ये बन जाएगा हर्स, इट बन जाएगा इट्स, और देन देयर बन जाएगा आपका देयर या फिर देयर्स। ये तो थे आपके सेंटेंस में सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और पॉजेसिव केसेस में हमारे डिफरेंट प्रोनाउंस के फॉर्म। तो हमने इस एक, एक ही चार्ट में तीन चीजें सीखी। हमने सीखा कि प्रोनाउंस के तीन केसेस होते हैं, कौन-कौन से होते हैं? सीधा सीधा आप क्या-क्या बताओगे? सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और पॉजेसिव। कितने फॉर्म्स में प्रोनाउंस हमको मिल सकते हैं, अवेलेबल कितने में है? सेवन। क्या क्या? I, we, you, he, she, it, they. कौन से दो फॉर्म्स कभी भी चेंज नहीं होंगे? यू एंड इट, मतलब सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव में यू और इट कभी भी चेंज नहीं होते।
आई क्या हो जाएगा? Me, we, us, you, you, he, him, she, her, they, them. जब पजेसिव केस बनाना होगा तो आई मी बन जाएगा माई या फिर माइन, और बाकी सारे केसेस आपके एस का फॉर्म ले लेंगे without having an apostrophe with it. ये तो था एक सिंपल और general demonstration of using personal pronouns. अब हम आते हैं उस स्लाइड पे जिसमें आप इसको एक जिस्ट में पढ़ सकते हो और मेमोराइज कर सकते हो। सिंपल सिंपल कितने पर्सन थे? 3, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। अब हमको याद भी हो चुका है। फर्स्ट पर्सन कौन था? आई, वी। उसका ऑब्जेक्टिव क्या था? मी, अस। पजेसिव क्या था? Mine and ours. Second person में आपको मिलेगा यू, यू, और उसका जो पजेसिव प्रोनाउन बना था वो क्या था? Yours. He, she, it, they आपके थर्ड पर्सन आते हैं। हिम, हर, इट, देम, इसके बाद चेंजेस होंगे। देखिएगा इट के फॉर्म में कोई भी चेंज ना यहाँ पे हुआ है ना यू के फॉर्म में चेंज यहाँ हुआ है, और इसका भी पजेसिव प्रोनाउंस में कोई भी अपोस्ट्रोफी नहीं जाएगा। Now there is one rule that is related to your active to passive conversion. जैसे कि आप जानते हैं कि प्रोनाउंस के सारे सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस बनते हैं, वैसे ही हमारे पास कुछ और प्रोनाउंस हैं जो सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और पॉजेसिव केसेस में डिवाइड होता है। हिंदी में अगर आप बोलो तो कौन मतलब हु, किसको हुम और किसका हुज। मतलब जब भी हम सेंटेंस में इन तीन फॉर्म्स में भी अपने प्रोनाउंस को डिवाइड कर दे तो हम सेंटेंसेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये अलग से लिखा गया है क्योंकि ये पर्सन को क्लासिफाई नहीं करता। ये तो थे हमारे सेंटेंसेस में प्रोनाउंस को याद करने का सबसे सिंपल तरीका। सीधा सीधा अगर इस टेबल को कंफ्यूजन भी हो तो जो पहले हमने आपको दिखाया था उस टेबल को एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। प्रोनाउन का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव में तो आप कभी गलती नहीं करेंगे एंड ये तो श्योर है। अब चलिए बढ़ते हैं हमारे रूल्स की तरफ। अब एक चीज आपको ध्यान से समझा देते हैं, पहले उसको समझिएगा। जब हम प्रोनाउन चैप्टर पढ़ेंगे तो हम ये तो पढ़ेंगे कि प्रोनाउंस कैसे कैसे फॉर्म्स में यूज होते हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट रूल है वो ये आइडेंटिफाई करना है कि प्रोनाउन कब सब्जेक्टिव होगा और कब आपके सेंटेंस में ऑब्जेक्टिव होगा। इसके बाद से जो भी रूल्स हम आपको पढ़ाएँगे वो इसी के बारे में होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे रूल्स की तरफ। हमारा जो फर्स्ट रूल है that is if two और मोर पर्सनल प्रोनाउंस, ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास ऑर्डर में टू और मोर पर्सनल प्रोनाउंस हैं, they are used in the correct order. अच्छा देखो, एकदम सिंपल सी चीज पहले समझते हैं कि हमारे पास सेंटेंस में एक पर्सन है, सेकंड पर्सन है और थर्ड पर्सन है। अब द क्वेश्चन इज कि अगर ये नाम ना हो, नाम है तो देखो राम, श्याम, घनश्याम कुछ भी लिख दो, सही है, लेकिन अगर नाम नहीं है और सारे प्रोनाउंस हैं तो आपको ध्यान ये देना है कि एक्चुअली ये सब एक ऑर्डर में प्लेस होंगे। मतलब ये आप ऐसे ही किसी को भी पहले बिठा दो, किसी को भी बाद में बिठा दो, ऐसा नहीं चलेगा। ये हमेशा एक ऑर्डर में प्लेस होते हैं और वो ऑर्डर क्या है अब वो समझते हैं। देखो, अगर आपके पास सेंटेंस में एक या दो से ज्यादा लोग हों तो प्रोनाउंस हमेशा एक ऑर्डर को लेके चलते हैं और वो ऑर्डर है आपका Second person, third person and first person. मतलब इस रूल को बोला जाता है रूल 231। अगर हम बात करें इस रूल की तो हम इस रूल को लिखते हैं एज रूल 2, 3 एंड 1। अब इससे याद क्या रखना है कि पहले आपके पास हमेशा सेकंड पर्सन बैठेगा, फिर थर्ड पर्सन बैठेगा और फिर फर्स्ट पर्सन बैठेगा। और इसको अप्लाई करने के लिए हमारे पास एक कंडीशन के फुलफिल होने की भी जरूरत है। ध्यान क्या देना है, एक कंडीशन कौन सा फुलफिल होगा, क्या पहले तो ये आपके सेंटेंस में सिंगुलर फॉर्म्स में होंगे और दूसरा ये गुड सेंस में यूज किए जाएंगे। मतलब इसका जो सेंस है वो नेगेटिव स्टेटमेंट के लिए नहीं होगा, ये पॉजिटिव सेंटेंसेस होंगे और सीधा सीधा सिंगुलर फॉर्म्स में होंगे। जैसे कि हमारे पास सेंटेंस में देखो, फर्स्ट सेंटेंस बोल रहा है you, I, he and I. हम ये नहीं बोल सकते हैं कि आई, ही एंड यू। हम जब बात कर रहे हैं तो देखो आप और आपके साथ आपका एक फ्रेंड है, तो आपने बोला तुम, वो और मैं, हर चीज मैनेज कर सकते हैं। तो देखो जो प्लेसमेंट हो रहा है आपके सेंटेंस में वो हो रहा है पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन। उसी तरीके से you and he must not accompany me, मतलब तुम और वो मेरे साथ नहीं जाओगे। तो हमने बोला कि तुम और वो जब आप बोल रहे हो तो तुम कौन है, सेकंड पर्सन, उसके साथ वो भी जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, मतलब वो थर्ड पर्सन है। देखो हर जगह ऑर्डर 2 और 3 हो रहा है, है ना। मतलब इस रूल में आप दो चीजें सीख रहे हो। मान लो तुम्हारे पास सेंटेंस में second person, third person, first person तीनों हो, तब तो सिंपल ये ऑर्डर। मान लो तुम्हारे सेकंड पर्सन में सेकंड पर्सन और फर्स्ट पर्सन हो, है ना, तो आप कभी भी फर्स्ट और सेकंड को पहले नहीं बिठा सकते। आपका ऑर्डर हमेशा पहले सेकंड ही होगा और फर्स्ट ही होगा। मतलब चाहे ये दोनों हो, चाहे ये दोनों हो, चाहे ये तीनों हो, हमारे ऑर्डर्स के फॉर्म में कोई भी चेंज नहीं देखा जाएगा। उसी तरीके से you and I will go to the park, हम ये नहीं बोल सकते I and you will go to the park. हर जगह हमने क्या देखा कि हम लोग ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं और ऑर्डर आपके पास सेंटेंस में ऐसा ही होगा। चलिए देखते हैं कि क्या हमारे पास रूल 231 के अलावा भी कोई रूल बनता है। बिल्कुल बनता है। देखो जब तक आपके पास सेंटेंस का फॉर्म जो या जो स्टेटमेंट था वो गुड सेंस में था तो हमने सीधा सीधा रूल 231 बिठा दिया, मतलब पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन। लेकिन मान लीजिए अगर यहाँ पे ये सेंटेंस का फॉर्म किसी कन्फेशन को होता which was actually a kind of wrong doing, जैसे कि अगर आप अपनी किसी गलती को मान रहे हो या फॉल्ट को या कोई सिन को जिसको आपने कमिट किया है और आप उसका कन्फेशन कर रहे हो, चाहे आप या चाहे कोई और, ऐसे सेंटेंसेस में आपके साथ जो फॉर्म जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑर्डर पहले फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड पर्सन और फिर third person. This is how you will relate to the orders. जैसे I, you and he have made a serious mistake, मतलब आई हमने मिस्टेक किया ना, तो देखो यहाँ पे एक कन्फेशन आ रहा है सीधा सीधा, तो पहले हम बोल रहे हैं आई मतलब फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड पर्सन और फिर third person, that we have made a serious mistake.
तो दोनों रूल्स को याद रखने का सिंपल ऑर्डर क्या है? रूल टू थ्री वन हमारे सेंटेंस में तब फॉलो होगा जब हम उसको गुड सेंस में बोल रहे हैं। रूल वन टू थ्री हमारे सेंटेंस में तब फॉलो होगा when you are talking about a sin और a fault. So basically you are talking about wrong doings और देयर कन्फेशंस। ये तो थे हमारे सेंटेंसेस के दो रूल जो रिलेट करते हैं प्रोनाउंस के ऑर्डर के बारे में। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट रूल की तरफ। हमारा नेक्स्ट रूल है कि हम कैसे सब्जेक्ट को और ऑब्जेक्ट को यूज करेंगे सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केसेस में इंडिविजुअली इन सेंटेंसेस। पहला, आफ्टर वर्ब्स। अगर आपके पास सेंटेंस में ऐसे वर्ब्स हैं जैसे कि बी फॉर्म, बी फॉर्म में कौन कौन से वर्ब आते हैं? इज आता है, एम आता है, आर आता है, वॉज आता है, वेयर आता है, है ना। ये जो भी हमारे बी फॉर्म ऑफ वर्ब्स हैं, अगर ये सेंटेंस की शुरुआत कर रहे हैं तो याद रखिएगा आपका प्रोनाउन हमेशा सब्जेक्टिव केस में होगा। अब इसको याद कैसे रखेंगे मैम, हम भूल जाएंगे, है ना, हमको कैसे याद रहेगा कि ये रूल याद रखना है। सबसे सिंपल और आसान तरीका ऐसे याद रखिएगा। जैसे मान लीजिए हमने बोला वो सिर्फ मैं ही था या वो सिर्फ हम ही थे जिसने इस रूम को क्लीन किया, ठीक, सही है। हमने बोला वो सिर्फ हम ही थे जिसने इस रूम को क्लीन किया, तो हम तो सब्जेक्ट बन के अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना। तो हमने सेंटेंस में बोला कि it is me who cleaned the room, right, it is me who clean the room. नहीं, रूम की क्लीनिंग तो हमने करी, तो हम तो सब्जेक्ट है ना, क्योंकि हम एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो अगर हम सेंटेंस में सब्जेक्ट हैं तो हमको कौन से केस में होना चाहिए? सब्जेक्टिव केस में होना चाहिए। इसीलिए हमारे पास सेंटेंस में जब हम इसको यूज करेंगे तो हमेशा सब्जेक्टिव केस में यूज करेंगे। जैसे it is me who stood second नहीं होगा, हम ना सेकंड आए, तो हमारे पास सेंटेंस का कंस्ट्रक्शन क्या होगा? It is I who stood second. उसी तरीके से was it her who decorated the room, हम सवाल कर रहे हैं कि इस रूम का डेकोरेशन क्या उसने किया, तो उसको तो हम सब्जेक्ट बना रहे हैं ना। हम तो एक जनरल सा स्टेटमेंट दे रहे हैं किसी के बारे में और हम उस स्टेटमेंट में पूछ रहे हैं कि क्या उसने रूम को डेकोरेट किया, तो हमने सिंपली बोला कि was it her who decorated the room, नहीं, उसने रूम को डेकोरेट किया तो वो हमारे सेंटेंस की सब्जेक्ट है। अगर सब्जेक्ट है तो कौन से केस में जाएगी? सीधा सीधा सब्जेक्टिव केस में जाएगी। इसीलिए याद रखिएगा कि जब भी आप किसी बी फॉर्म से इंट्रोड्यूस करते हैं, आप कोई भी वर्ड उठा लो, कोई भी वर्ड उठा लीजिए, इज, आर, वॉज, वेयर, कुछ भी, जब भी देखिएगा इन वर्ड्स को यूज किया जाएगा सेंटेंसेस को स्टेटमेंट बनाने के लिए, हमेशा वो सब्जेक्ट के एक्शन को एम्फेसाइज करते हैं। और क्योंकि सब्जेक्ट के एक्शन को एम्फेसाइज करते हैं तो प्रोनाउन कभी ऑब्जेक्टिव केस में नहीं जाएगा, आपके सेंटेंस का प्रोनाउन जब भी जाएगा सब्जेक्टिव केस में ही जाएगा। ये तो था सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस को कैसे यूज किया जाएगा सेंटेंसेस में। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट रूल की तरफ। When there is comparison of subjects with any pronoun, use the subjective case. पहले तो पढ़ के थोड़ा समझते हैं कि हमने आपको सेंटेंस में बोला क्या है। एक बात बताओ, पहले तो ऐसे देखते हैं कि जब हम कंपैरिजन करते हैं तो हम कितने लोगों में कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन हमेशा दो सब्जेक्ट्स में होता है, कंपैरिजन दो ऑब्जेक्ट्स में हो सकता है।
फिलहाल के लिए हम लोग सिर्फ सब्जेक्ट्स को पकड़ रहे हैं। अब एक चीज देखो, सीधा सीधा, जब आप दो सब्जेक्ट्स को कंपेयर कर रहे हैं तो आप दो सब्जेक्ट्स को कर रहे हैं ना, कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के साथ कंपेयर कर रहे हैं। नहीं, जब भी कंपैरिजन होता है दो सब्जेक्ट्स को होता है, तो मान लीजिए अगर आपके सेंटेंस के दोनों सब्जेक्ट्स प्रोनाउंस हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर आपके सेंटेंस के दोनों सब्जेक्ट्स प्रोनाउंस हैं तो इनका जो केस बनेगा वो भी सब्जेक्टिव प्रोनाउन ही होगा। मतलब आपके प्रोनाउंस अगर किसी केस में होंगे तो वो सब्जेक्टिव ही होंगे। जैसे he has more time than me, हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट यहाँ पे कौन है? ही। अब ये सेंटेंस का जो प्रोनाउन है ये कौन से केस में है? सब्जेक्टिव केस में। He has more time than me जब आप बोल रहे हैं तो आप इनको तो ऑब्जेक्ट बना दे रहे हैं ना, नहीं, हम बोलेंगे मेरे से ज्यादा टाइम है उसके पास, है ना, तो हम भी तो सेंटेंस में सब्जेक्ट ही बने, तो इसीलिए हमारा जो करेक्शन होगा वो मी की जगह हो जाएगा आई। तो ध्यान क्या देना है कि अगर हमारे पास सेंटेंस में दो सब्जेक्ट्स हैं और दोनों सब्जेक्ट्स प्रोनाउंस के फॉर्म में है और उनको कंपेयर किया जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, उनको कंपेयर किया जा रहा है तो दोनों हमारे प्रोनाउंस भी सब्जेक्टिव केस में ही होंगे। जैसे Sneha walks slowly than her, नहीं, स्नेहा तो सेंटेंस की सब्जेक्ट है, तो जो प्रोनाउन स्नेहा को रिलेट करेगा वो हर की जगह पे क्या हो जाएगा? शी। उसी तरीके से he is taller than me, देखो ये कितना कॉमन सा स्टेटमेंट है और हम लोग बचपन से कितना गलत बोलते हुए आए हैं। हम बोल रहे हैं he is taller than me, नहीं, वो हमसे ज्यादा टॉलर है, तो हम अगर वो सब्जेक्ट है कंपेयर करने के लिए तो हम भी तो सब्जेक्ट हैं। दो सब्जेक्ट्स के कंपैरिजन हमेशा प्रोनाउन सब्जेक्टिव केस में लेंगे, इसको गांठ बांध लीजिएगा। चलिए अब एक बार नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। लास्ट स्टेटमेंट बोल रहा है शी अर्न्स, मतलब शी मेरी सब्जेक्ट है सेंटेंस में, she earns more than him, नहीं, यहाँ पे शी क्योंकि सब्जेक्ट है तो जो आपका प्रोनाउन यूज किया जाएगा वो भी सब्जेक्टिव केस में ही होगा, तो मेरा करेक्शन यहाँ पे सेंटेंस में हो जाएगा she earns more than he. ये तो थे आपके सेंटेंस में आइडेंटिफाई करना। सिंपली याद रखना, अगर कभी भी आप सेंटेंस में एज प्रोनाउन किसी वर्ड को देख रहे हो और वो सब्जेक्ट के जैसा काम कर रहा है, मतलब वो ही किसी एक्शन को इनिशिएट कर रहा है, तो वो हमेशा सब्जेक्टिव केस में होगा। अगर दो सब्जेक्ट्स आपस में कंपेयर किए जा रहे हो तो अगर पहला सब्जेक्ट सब्जेक्टिव केस में है तो दूसरा सब्जेक्ट भी सब्जेक्टिव केस में ही होगा। क्लियर? इस रूल के बाद चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट रूल की तरफ। Next, when two pronouns are joined by conjunction. अब हम बोल रहे हैं कि हमारे पास कोई दो प्रोनाउंस हैं जो हम कंजंक्शंस के साथ जोड़ रहे हैं। अब कंजंक्शंस हमारे सेंटेंस में कुछ भी हो सकता है, चलो हम एंड को उठा लेते हैं, ठीक है। एंड दे आर ऑब्जेक्ट, मतलब इन ये सब्जेक्ट नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ये सब्जेक्ट नहीं है, ये आपके सेंटेंस में ऑब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, मतलब सब्जेक्ट कोई और है आपके सेंटेंस में, ठीक है। ऐसे केस में हम जब भी कोई वर्ब को यूज करेंगे या प्रोनाउन का जो फॉर्म होगा वो हमेशा आपके सेंटेंस में आपका ऑब्जेक्टिव केस में ही होगा। तो चलिए पहले समझते हैं कि सेंटेंस को इसको आइडेंटिफाई कैसे किया जाएगा।
They prohibited you and me from playing in the playground. ध्यान दीजिएगा, प्रोहिबिशन कौन कर रहा है, इनको छोड़ दीजिए अभी आप, ठीक है। प्रोहिबिट कौन कर रहा है, ये लोग कर रहे हैं ना, तो ये कौन है आपके सेंटेंस में, दे। तो दे आपके सेंटेंस में एक्चुअली सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट प्रोहिबिट कर रहा है, किस किस को प्रोहिबिट कर रहा है, यू को और मी को। अब अगर दे सब्जेक्ट बन चुका तो इसका मतलब यू और मी सब्जेक्ट तो नहीं है, इसका मतलब सेंटेंस में ये क्या बन गए आपके, ऑब्जेक्ट्स बन गए। ऑब्जेक्ट्स बन जाएँगे तो आपके प्रोनाउंस भी ऑब्जेक्टिव केस में ही होंगे। जैसे they allowed him and me to stay here, कौन अलाउ किया, यू अलाउड ना, तो you are the subject, so basically you allowed whom, him and me. याद रखिएगा ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने का सेंटेंस में सबसे आसान तरीका होता है हुम और व्हाट से आंसर्स करिए। अगर आपको हुम और व्हाट का आंसर मिल जाता है सेंटेंस में तो आपके सेंटेंस में वो जो फॉर्म है वो आपके सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है। तो अब हम एक बार पढ़ लेते हैं हमने क्या बोला, you allowed him and me to stay here, तो हु अलाउड, यू अलाउड, तो आप तो सब्जेक्ट हो गए, तो जो बच गए वो सेंटेंस में कौन है आपके, ऑब्जेक्ट्स हैं। अगर ऑब्जेक्ट्स हैं तो ये दोनों जो केसेस फॉलो करेंगे प्रोनाउंस के, ये हमेशा ऑब्जेक्टिव केसेस ही होंगे। ये तो था सब्जेक्ट और ऑब्जेक्टिव केसेस को आइडेंटिफाई करना, मतलब सीधा कॉन्सेप्ट। अगर आपके पास कोई दो प्रोनाउंस एंड से कनेक्टेड या किसी कंजंक्शन से कनेक्टेड हैं और सब्जेक्ट सेंटेंस में कोई और है जो इन दो प्रोनाउंस के बारे में बता रहा हो, तो दोनों क्योंकि सब्जेक्ट तो ऑलरेडी है तो ये तो सब्जेक्ट बन नहीं सकते, इसीलिए ये ऑब्जेक्ट्स बनेंगे और आपका जो केस लेंगे प्रोनाउन का वो भी ऑब्जेक्टिव केस ही होगा। Now this is how you will identify errors if you come across these type of statements. चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। हमारा नेक्स्ट स्लाइड है कि हम ऑब्जेक्टिव केस को और कहां पे यूज करेंगे, लेट के साथ या फिर बिटवीन के साथ। इन दोनों को हम खैर एक साथ समझाएंगे, बट उसके पहले आपको एक छोटी सी चीज समझाते हैं। देखो लेट हो गया, बिटवीन हो गया, इन हो गया, ऑन हो गया, एट हो गया, ऐसे वर्ड्स जो आपके सेंटेंस में, ऐसे वर्ड्स जो आपके सेंटेंस में ऑब्जेक्ट्स को रिलेट करे वो ऑब्जेक्टिव केस में होंगे। जैसे लेट अस को हम नहीं बोल सकते लेट वी गो, वी का अस बना था ना सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव केस में, याद है? लेकिन हम ये नहीं बोलेंगे कि लेट वी गो, हम वी गो बोलेंगे तो सेंटेंस देखो बहुत इनअप्रोप्रिएट साउंड कर रहा है। यू हैव टू रिमेंबर कि लेट हो गया या फिर एक्सेप्ट हो गया, एक्सेप्ट वर्ड हो गया, इन सारे वर्ड्स के साथ हम हमेशा जब सेंटेंस में कोई फॉर्म यूज करेंगे तो वो आपका ऑब्जेक्टिव केस में ही होगा। क्लियर? जैसे let us go, let Sita and me go, not let Sita and I go. समझ आया? तो मेरे दोनों सेंटेंसेस जो सही हैं वो ये दोनों फॉर्म्स में होंगे। उसी तरीके से प्रेपोजिशंस के बाद एक चीज बताइए, वोडाफोन का वो सॉन्ग सुना है, you and I in this beautiful world? एक चीज देखो, उस सेंटेंस में वो लोग बोलते हैं You and I in this beautiful world या व्हाटसोएवर your sentence is, ठीक है। सेंटेंस में देखो ये दोनों मेरे सब्जेक्ट्स बन रहे थे, हम और आप इस खूबसूरत दुनिया में हैं, तो हम भी क्योंकि देखो सब्जेक्ट हैं तो हम भी सब्जेक्टिव केस में, आई सब्जेक्ट है तो आई भी सब्जेक्टिव केस में। लेकिन वोडाफोन के उस गाने में तो सिर्फ दो ही सब्जेक्ट्स थे ना। मान लो अब हम इसके आगे लगा दें बिटवीन, तो क्या बिटवीन यू एंड आई होगा? अब हम बोल रहे हैं कि मान लीजिए आपके और हमारे बीच में इस, इस पेन को या इस मार्कर को डिवाइड करना है, तो अब सब्जेक्ट आप और हम हुए या ये मार्कर हुआ? ये मार्कर सब्जेक्ट हुआ ना, क्योंकि सेंटेंस में अब आपके पास मार्कर सब्जेक्ट बन गया तो हम और आप क्या बन गए? ऑब्जेक्ट बन गए। जैसे ही हम और आप ऑब्जेक्ट बन जाएँगे तो हम दोनों कौन से केस में चले जाएँगे? ऑब्जेक्टिव केस में चले जाएँगे। अब इसको रिलेट करना होता है प्रेपोजिशंस के साथ। ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास सेंटेंस में कोई प्रेपोजिशन जोड़ दे आपके प्रोनाउंस को या प्रोनाउंस को रिलेट करे तो वो जब भी यूज किए जाएँगे आपके ऑब्जेक्टिव केस में यूज किए जाएँगे। जैसे ही डिपेंड्स अपॉन मी, वो मेरे पे डिपेंडेंट है, है ना, आई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो सब्जेक्ट है जो मेरे पे डिपेंड कर रहा है, हम ऑब्जेक्ट है। उसी तरीके से the property must be divided between you and me and not I. हम ये नहीं बोलेंगे कि प्रॉपर्टी आपके में और आई में डिवाइड होना चाहिए, नहीं, मेरा प्रॉपर्टी यहाँ पे सब्जेक्ट है, right? Property must be divided, तो प्रॉपर्टी तो सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो यू एंड मी कौन बन गए हमारे सेंटेंस में? ऑब्जेक्ट्स बन गए। तो ये कौन से केस में जाएँगे आपके सेंटेंस के? ऑब्जेक्टिव केसेस में। Now this is how you actually identify subjective cases and objective cases. इस स्लाइड को एक बार जरूर फिर से रिवाइज करिएगा क्योंकि एरर करेक्शन के 3 से 4 मार्क्स इस सेक्शन से हर साल देखे जा रहे हैं और ये आपके एग्जामिनर का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। तो ध्यान दीजिएगा कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है। ध्यान देना, अगर आपको एक बार ये स्लाइड कंप्लीट हो जाएगा या फिर आपको एक बार ये स्लाइड क्लियर हो गई तो आपको इसके बाद सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केसेस में कभी भी दिक्कत नहीं होगी। अब नेक्स्ट डे हम आपके पास मिलेंगे कुछ और नए रूल्स के साथ। आज के लिए इतना ही। Keep on revising, keep on studying, all the best.